इंडिया वस्स पाकिस्तान का महा मुकाबला बेहदी रुमान चक रहा जहां आज विराट कोहली की तावटोड पारी की बदौलत आज भारती टीम ने चार विकिट से शांदार तरीके से जीत अपने नाम करी है लेकिन आज विराट कोहली ने पाकिस्तान के गेंदबाजों के छक्के ही छुडा कर रख दिये ओपनिंग करनिया एक एल राहूल रोहिच शर्मा कुछ खासा प्रदर्शन नहीं कर पाए भही उसके बाद सूरिकोमार यादव भी कुछ खासा प्रदर्शन नहीं कर पाए लेकिन क्रिस्पर मजूद विराट कोली और हरदिक पाणिया ने शांदार प्रदर्शन दिखाते हुए भार्टी टीन को एक विशाल लक्षे तक पहुचाने में अपना बहतरीन योगदान दिया जी हाँ दोस्तों आपको बता दे कि विराट कोली ने 154 के स्ट्राइक रेट से अपनी पारी में 4 बहतरीन चोके और 4 बहतरीन छके लगाते हुए 53 गेंदो में 82 रन की एक ताबर तोड पारी खेली वहीं उनका साथ दे रहे हार्दिक पान्या ने भी उनके साथ बहतरीन साजिदारी करकर इस विशाल लक्षे तक पहुचने में बहतरीन योगदान भी दिया दोस्तों आपको बता दे कि यह मुकाबला आकरी ओवर में बेहदी रुमान चक था जहां आकरी ओवर में 6 बॉलों में चाहिए थे 16 रन और यह मुकाबला किसी भी रुक में जा सकता था लेकिन विराट कोहली की तावटोर पारी के बदौलत हमारी भारती टीम नहीं है जीत दर्स करी है जीत के बाद हमारी विराट कोहली थोड़े इमोशनल भी नज़र आए और जैसे ही मुकाबला भारती टीम ने अपने नाम किया सारे भारती टीम के खिलाडी क्रिकिट स्टेडियम में जाकर विराट को चेर अप करने लगे यहां तक की कप्तान रुईश शर्मा ने उन्हें अपने कंदे पर उठा लिया और दोस्तो हार्दिक पान्य ने भी उने शांदार तरीके से अप्रिशियेट किया दोस्तों आज विराट कोली की शांदार प्रदर्शन से हमारी भारती टीम ने 4 विकेट से जीत दर्स करी है और पाकिस्तान को धूल चटाई है दोस्तों अगर आप भी विराट कोली के इनिंग्स और भारती टीम के जीत से खुश है तो हमारी वीडियो को लाइक कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भोले